हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम vishnu pratap singh है। computer basic के वीडियो ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इसमें हम लोग देखेंगे computer basic के number system के बारे में कि number system क्या होता है और हम इसका यूज क्यों करते हैं। दोस्तों, जब हम नंबरों के बारे में बात करते हैं, जब भी हम कैलकुलेशन के बारे में बात करते हैं तो number system की बात आती है। कंप्यूटर क्या है, एक कैलकुलेटिंग मशीन है बेसिकली। तो इसके अंतर्गत, इसके अंदर जो भी वर्किंग होती है, जो भी कैलकुलेशंस होते हैं, जो भी लॉजिकल ऑपरेशंस परफॉर्म होते हैं, सब कुछ एक कैलकुलेशन के माध्यम से होता है। तो इसलिए इसमें कोई भी वर्किंग परफॉर्म करने के लिए हम लोग नंबरों का यूज करते हैं। तो जब नंबरों का यूज करते हैं तो हम लोग जानेंगे number system के बारे में कि number system कितने, क्या होता है और कितने टाइप के होते हैं। दोस्तों, number system होता है हमारा, ये number system represents how data store in memory. Number system represent करता है कि कंप्यूटर मेमोरी में डेटा कैसे स्टोर हो रही है। तो और आगे हम लोग देखेंगे number system के बारे में। number system बेसिकली हमारा फोर टाइप का होता है। बाइनरी number system होता है। बाइनरी number system में सिर्फ टू डिजिट्स होती हैं, जीरो एंड वन। इसका बेस टू होता है। बेस क्या होता है, जिसको हम लोग आधार मान के कैलकुलेशन करते हैं, वो हर number system का बेस होता है। तो बाइनरी number system का बेस टू होता है, या ऐसा कह सकते हैं कि जो बेस होता है वो टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स के इक्विवेलेंट होता है, इक्वल होता है। इसके बाद होता है ऑक्टल number system, जिसमें zero, one, two, three, four, five, six and seven numbers होते हैं। इसका जो बेस होता है ये एट होता है। डेसिमल number system होता है जो कि बेसिकली हम लोग यूज करते हैं कैलकुलेशन के पर्पज से, यानी कि ह्यूमन बींग्स यूज करते हैं। ये जीरो टू नाइन होता है। टोटल जो नंबर ऑफ डिजिट्स होता है टेन, इसीलिए इसका बेस टेन होता है। और एक लास्ट होता है हेक्साडेसिमल number system, जिसमें जीरो टू नाइन न्यूमेरिक के words plus capital A, capital B, capital C, capital D, capital E and capital F होता है। ये कैपिटल ही होने चाहिए। अगर ये हेक्साडेसिमल number system की बात हो रही है तो इसमें अल्फाबेट्स ए टू एफ ही होते हैं और ये कैपिटल होते हैं, स्मॉल नहीं होते हैं। ये टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स इसका सिक्सटीन होता है, इसीलिए इसका जो बेस होता है हेक्साडेसिमल number system का वो सिक्सटीन बेस होता है।
तो आइए अब हम लोग देखते हैं दोस्तों, थोड़ा सा कन्वर्जन देखते हैं इसके बारे में कि अगर हमें डेसिमल number system से कोई संख्या बाइनरी number system में कन्वर्ट करनी है तो हम क्या करेंगे। ये एक एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है। मान लीजिए 50 है, 50 base 10 means decimal number system में, question mark base 2 means binary number system, इसका हमें फाइंड आउट करना है। तो बिल्कुल सिंपल होता है, इसमें कोई बड़ा लॉजिक लगाने वाली बात नहीं होती है, इसमें कोई बहुत बड़ा समझने वाली चीज नहीं है, सिंपल है। अगर आपको डेसिमल से बाइनरी number system में कन्वर्ट करना है तो डेसिमल वाली संख्या को बाइनरी number system के बेस से डिवाइड करते हैं, यानी कि 50 को आप 2 से डिवाइड करेंगे। अब 50 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, 25 टाइम्स जाएगा ये, और ये पूरा पूरा चूंकि डिवाइड होगा, ये 50 जो है ये 25 से पूरा पूरा डिवाइड होगा, तो रिमाइंडर जो बचेगा वो हमारा जीरो बचेगा, यानी कि रिमाइंडर कुछ नहीं बचेगा। अगेन हम इसको 2 डिवाइड करें तो ये 12 टाइम जाएगा, यानी कि 12 दूना 24, एक बच रहा है रिमाइंडर, वो यहाँ पे लिखेंगे। फिर हम 2 से डिवाइड करेंगे तो ये 6 बार में कटेगा, 6 दूना 12, शेषफल कुछ नहीं बचेगा, यहाँ जीरो कर देंगे। अगेन हम इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो ये 3 बार में कटेगा, 3 दूना 6, जीरो बचा रिमाइंडर। अगेन हम इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो ये एक बार में डिवाइड होगा और एक शेषफल बचेगा। ये हो गया हमारा। अब इसमें हमें रिमाइंडर से ही मतलब है, रिमाइंडर जो आया हुआ है यही हमारा आंसर होता है। इसको यहां से इंक्लूडिंग this, यहां से लेते हुए ऊपर की तरफ हम इसको नोट डाउन कर लेंगे और यही हमारा आंसर होगा। देखेंगे one one zero zero one zero, ये हमारा आंसर हो गया। One one double zero one zero, ये आंसर हो गया हमारा।
Thank you दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो भी लेटेस्ट वीडियोस अपलोड होंगे उसका अपडेट आपको मिलता रहेगा। कोई भी डाउट्स है या कोई भी ऐसा क्वेश्चन है जो जिसका आंसर नहीं है आपके पास तो मुझे मेल कर सकते हैं, तुरंत आपको रिप्लाई मिलेगा as soon as possible. Thank you.